इस वीडियो में हम लोग बिहार बोर्ड वर्ग आठ प्रश्नावली तेरह पॉइंट तीन का क्वेश्चन नंबर एक से देखेंगे। तो देखिए क्वेश्चन नंबर एक में कह रहा है, दिए गए दोनों घनों को जोड़कर एक घनाभ बनाया गया, तो घनाभ के संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो चलिए इन क्वेश्चन को हम समझते हैं अपने कॉपी में। तो यहाँ पर देखिए अध्याय तेरह प्रश्नावली तेरह पॉइंट तीन और वर्ग है आठवीं। इसमें प्रश्न संख्या एक में कह रहा है, दिए गए दोनों घनों को जोड़कर एक घनाभ बनाया गया, तो घनाभ के संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन समझिए क्या कह रहा है। क्वेश्चन में कह रहा है दिए गए दोनों घनों को जोड़कर एक घनाभ बनाया गया। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दिया गया है दो घन और इन दोनों घनों को जोड़कर इन दोनों घनों को जोड़कर एक घनाभ बनाया गया। यहाँ पर हमने एक घनाभ बना लिया है। तो कह रहा है आगे घनाभ के संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो ये जो घनाभ है इनका संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो देखिए हम इसको किस तरह से हल करेंगे। तो यहाँ पर देखिए इसके लिए हमें लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई पता होना चाहिए घनाभ का। तो यहाँ पर देखिए घन में देखें तो इनकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई तीनों यहाँ पे आठ सेंटीमीटर की है। यहाँ पर देखिए घन में क्या होता है, सभी भुजाएं बराबर होती है, इसीलिए यहाँ पर इनकी घन की लंबाई भी हो जाएगा आठ सेंटीमीटर, चौड़ाई भी हो जाएगा, ये है इनकी चौड़ाई। देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक ये लंबाई हो गया, यहाँ देखिए यहाँ से लेकर ये हो गया हमारा इनकी चौड़ाई, यहाँ से ये हमारा चौड़ाई हो गया, और यहाँ पर ये जो सीधी रेखा ये हो गया इनकी ऊंचाई। तो इसी तरह से इसमें भी होगा। तो ये दोनों घनों को जोड़ करके यहाँ पर एक घनाभ बनाया गया। तो यहाँ पर देखिए इसमें देखें तो यहाँ से लेकर यहाँ तक देखिए इन दोनों घनों को जोड़ा गया है, पहला घन यहाँ से लेकर यहाँ तक है और दूसरा घन यहाँ से लेकर यहाँ तक है। तो यहाँ पर देखिए पहला घन आठ सेंटीमीटर और दूसरा घन आठ सेंटीमीटर, इनको जोड़ेंगे तो यहाँ पर इनकी लंबाई हो जाएंगे यहाँ पर सोलह सेंटीमीटर। कैसे, तो यहाँ पर समझिए, इसमें देखिए यहाँ पर देखें तो उदाहरण के लिए मान लेते हैं ये हमारा एक घन है। देखिए ये हमारा घन नहीं है, ये हमारा घनाभ का आकार का है, लेकिन हम उदाहरण के लिए मान लेते हैं ये हमारा एक घन है। तो यहाँ पर देखिए दो घन ले लिए, ये हम उदाहरण के लिए मान लिए हैं। ये हमारा देखिए घन में क्या होता है, सभी भुजाएं आपस में समान होती है, यानी कि सभी सतह मान सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसमें सतह सभी समान नहीं है, लेकिन हम उदाहरण के लिए समझते हैं कि यहाँ पर ये एक घन है। तो देखिए दो घनों को अगर यहाँ पर इस तरह से जोड़ दे तो यहाँ पर देखिए अगर यहाँ पर इनकी लंबाई देखे तो यहाँ पर बढ़ जा रहा है। यहाँ पर देखिए इनको दोनों घनों को अगर जोड़ देते इस तरह से आपस में तो यहाँ पर देखिए इनकी चौड़ाई देखिए यहाँ पर ये दोनों जो चौड़ाई है इनकी चौड़ाई ये हमारा ऐसे ही है पहले जैसा, और इनकी ऊंचाई भी वहाँ पर देखें तो इस तरह उतना ही है, लेकिन इनकी लंबाई बढ़ जाता है जब इन, इन दोनों घनों को जोड़ देते हैं। तो यहाँ पर देखिए पहले जो था इस तरह से था, तो यहाँ पर देखिए यहाँ तक की लंबाई था आठ सेंटीमीटर, और जब दोनों को जोड़ देंगे यहाँ पर इस तरह से तो यहाँ से लेकर यहाँ तक आठ सेंटीमीटर और यहाँ से लेकर यहाँ तक आठ सेंटीमीटर, ये सोलह सेंटीमीटर का हो जाएगा इस तरह से। और यहाँ पर इनकी चौड़ाई देखें तो यहाँ पर लेके इतना ही तक है पहले जैसा है, और इनकी ऊंचाई भी वैसे ही है। तो इसी तरह से इसमें भी है, यहाँ पर देखिए यहाँ पर आठ सेंटीमीटर इस तरह से घन है और ये भी आठ सेंटीमीटर, तो इनकी लंबाई हो जाएंगे सोलह सेंटीमीटर। और चौड़ाई देखें तो यहाँ से लेकर यहाँ तक ये जो चौड़ाई है ये हो जाएंगे आठ सेंटीमीटर, और ऊंचाई जितना घन में था उतना ही इसमें भी होगा, क्योंकि यहाँ पर इतना ही है, जितना पहले से था उतना ही, क्योंकि ऊंचाई नहीं बढ़ रहा है, सिर्फ इसकी लंबाई बढ़ रहा है जब इसको जोड़ रहे हैं तो। तो यहाँ पर हम लिखेंगे घनाभ की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई सबसे पहले। तो यहाँ पर हम लिखेंगे।
घनाभ की लंबाई l, इसको हम l लिख सकते हैं, l बराबर कितना हो जाएंगे आठ आठ सोलह सेंटीमीटर, डायरेक्ट लिख दे रहे हैं सोलह सेंटीमीटर। इसके बाद लिखेंगे हम घनाभ की चौड़ाई, चौड़ाई कितना हो जाएंगे, चौड़ाई यानी कि बी, बी बराबर हो जाएंगे यहाँ पर कितना आठ सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर। इसके बाद लिखेंगे घनाभ की ऊंचाई, ऊंचाई इनकी कितनी हो जाएंगी, यहाँ पर इसकी ऊंचाई हो जाएगा, यहाँ पे एच बराबर हो जाएंगे कितना हो जाएंगे आठ सेंटीमीटर, ये हो गया इनकी ऊंचाई। तो यहाँ पर हम ऊंचाई लिख देते हैं आठ सेंटीमीटर। तो हमें क्या कह रहा है, घनाभ के संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए, जो घनाभ है इनका संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए, तो हम इसको किस तरह से हल करेंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे का क्षेत्रफल बराबर, नीचे लिख लेते हैं, ऊपर जगह नहीं है, बराबर इसको ऊपर कर लेते हैं थोड़ा सा। तो यहाँ पर देखिए लिखेंगे, इसका सूत्र होता है, इसे आप लोगों को याद रखना होगा। घनाभ के संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल होता है टू इंटू एल बी यानी कि लंबाई, और ये हो गया बी चौड़ाई। देखिए यहाँ पर लिख दिए हैं इसको शॉर्टकट में, लंबाई चौड़ाई और ये ऊंचाई। तो यहाँ पर होता है L B plus B H plus L H लिखिए, या फिर बोल सकते हैं एच एल। तो यहाँ पर लिख देते हैं एल एच, ये इनका सूत्र होता है। तो यहाँ पर लिखेंगे टू इंटू एल, एल क्या है लंबाई है, तो लंबाई इनकी कितना है सोलह सेंटीमीटर, तो एल की जगह पर लिख देंगे सोलह सेंटीमीटर, और बी ये गुना में है, एल के गुना में है बी, तो यहाँ पर गुना का चिन्ह लिखेंगे, और बी, बी यानी कि चौड़ाई, चौड़ाई कितना है आठ सेंटीमीटर, तो चौड़ाई की जगह पर लिख देंगे आठ सेंटीमीटर, और इसके बाद लिखेंगे प्लस, प्लस का चिन्ह है तो प्लस का चिन्ह लगा देंगे। इसके बाद फिर देखिए बी, बी यहाँ पर क्या है चौड़ाई है, तो चौड़ाई की जगह पर लिख देंगे आठ सेंटीमीटर, और इसके बाद गुना में ये एच, तो गुना एच की जगह पर कितना है, यहाँ पर एच क्या है ऊंचाई है, तो ऊंचाई दिया है आठ सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर, फिर प्लस का चिन्ह, प्लस का चिन्ह लगाएंगे, एल, एल क्या है लंबाई है, तो लंबाई की जगह पर यहाँ पर सोलह सेंटीमीटर हो जाएंगे, और गुने ऊंचाई, ऊंचाई यहाँ पर दिया हुआ है आठ सेंटीमीटर, तो ऊंचाई की जगह पर लिख देंगे आठ सेंटीमीटर। ये सभी सेंटीमीटर में दिया हुआ है, याद रखिएगा। देखिए हमने आपको लोगों को बता दिया है, जब भी हम परिधि निकालते हैं किसी चीज़ का या फिर परिमाप निकालते हैं तो सेंटीमीटर में रहता है तो हम सेंटीमीटर में लिखते हैं, या मीटर में रहता है तो मीटर में लिखते हैं। अगर क्षेत्रफल निकालते हैं तो हम क्या करते हैं उसमें स्क्वायर लगा देते हैं, अगर सेंटीमीटर में है तो सेंटीमीटर स्क्वायर लिखते हैं, अगर यहाँ पे मीटर है तो मीटर स्क्वायर लिखते हैं। और जब हम यहाँ पर इनका इससे आगे हम आगे बताएंगे आयतन के बारे में, जब हम आयतन निकालते हैं तो उसमें क्या करते हैं क्यूब लगाते हैं, यानी कि पावर में थ्री लगाते हैं। तो देखिए ये हमारा क्षेत्रफल निकाल रहे हैं, तो क्षेत्रफल निकाल रहे हैं तो हम लास्ट में क्या करेंगे, ये सेंटीमीटर में है तो सेंटीमीटर स्क्वायर लगा देंगे, या फिर बोल सकते हैं वर्ग सेंटीमीटर लगा देंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे टू इंटू, देखिए यहाँ पर सोलह को हम आठ से गुना करेंगे तो कितना हो जाएंगे सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस, प्लस में आठ को आठ से गुना करेंगे तो अट्ठी अट्ठी चौंसठ, प्लस में सोलह को फिर से आठ से गुना करेंगे तो एक सौ अट्ठाईस। ये सभी सेंटीमीटर में है, इसको ऊपर कर लेते थोड़ा सा।
अब देखिए हम इसमें लिखेंगे बराबर में टू इंटू, देखिए इन सभी को जोड़ दीजिए। देखिए यहाँ पर आठ आठ सोलह चार बीस के जीरो, हाथ में दो दो और दो चार, चार और छः दस, दो बारह के दो, हाथ में एक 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 दो, दो और एक तीन, यानी कि तीन सौ बीस हो जाता है कोष्ट में, यानी कि ये गुना में है। तो यहाँ पर देखिए तीन सौ बीस को जब हम दो से गुना करेंगे तो कितना हो जाएंगे, छः सौ चालीस हो जाएंगे। और हमने आपको क्या बताया, जब भी क्षेत्रफल निकालते हैं तो सेंटीमीटर में रहता तो हम सेंटीमीटर स्क्वायर लिखते हैं, यहाँ पर सेंटीमीटर स्क्वायर, यही हो गया इनकी आंसर। तो इस तरह से हमने क्वेश्चन नंबर एक को देख लिया। अब देख लेते हैं हम क्वेश्चन नंबर दो को। अब देखिए क्वेश्चन नंबर दो में कह रहा है एक घन की एक भुजा बारह सेंटीमीटर है तो घन का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ये जो घन दिया हुआ है इस घन का एक भुजा, एक भुजा दिया है बारह सेंटीमीटर का। ये अगर बारह सेंटीमीटर का, तो हमने आपको क्या बताया, घन की सभी भुजाएं बराबर होती है। तो अगर ये इनकी लंबाई है, ये इनकी लंबाई है, तो लंबाई अगर बारह सेंटीमीटर तो इनकी चौड़ाई भी हो जाएंगे बारह सेंटीमीटर और ऊंचाई भी हो जाएंगे। ये चौड़ाई जो है ये भी हो जाएंगे बारह सेंटीमीटर और इनकी ऊंचाई ये भी हो जाएंगे बारह सेंटीमीटर। अब देखिए घन में क्या होता है, तो देखिए भुजा का सूत्र होता है। यहाँ पर देखिए भुजा दिया हुआ है, घन की एक भुजा, ये जो भुजा दिया है इसकी सभी भुजा आपस में समान होती है। ये भी बारह सेंटीमीटर, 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 यानी कि सभी भुजा इसमें समान होती है, यानी कि बारह सेंटीमीटर का होगा और एक भुजा बारह सेंटीमीटर का है। तो, तो कह रहा है घन का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो देखिए यहाँ पर हम लिख देंगे घन की एक भुजा दिया हुआ है, तो लिखेंगे घन की भुजा कितना दिया है, यहाँ पर लिख देंगे बारह सेंटीमीटर, बारह सेंटीमीटर। तो यहाँ पर निकालना क्या है, घन का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल निकालना है। तो यहाँ पर लिख देंगे घन, घन का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल बराबर सूत्र होता है, इसे आप लोगों को याद रखना होगा, छह गुने भुजा स्क्वायर, भुजा का स्क्वायर, ये इनका सूत्र होता है। तो यहाँ पर देखिए छह है तो लिख देंगे छह गुने, भुजा तो हमें दिया हुआ है बारह सेंटीमीटर, तो भुजा की जगह पर लिख देंगे बारह सेंटीमीटर और इसका यहाँ पर देखिए स्क्वायर लगा हुआ है सेंटीमीटर, ये इसका स्क्वायर है, तो स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा दीजिए सूत्र से। यहाँ पर देखिए छह है तो लिख देंगे छह और गुने बारह का, बारह सेंटीमीटर का स्क्वायर है, यानी कि हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं बारह गुने बारह, इस तरह से लिख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसमें क्या कितना हो जाएंगे, बारह को जब बारह से गुना करेंगे तो कितना हो जाएंगे एक सौ चौवालीस, तो छह गुने एक सौ चौवालीस, ये एक सौ चौवालीस और ये भी सेंटीमीटर में है, ये भी सेंटीमीटर में, तो दोनों सेंटीमीटर में है तो सेंटीमीटर सेंटीमीटर को गुना करेंगे तो सेंटीमीटर स्क्वायर लिख देंगे, सेंटीमीटर स्क्वायर। अब देखिए यहाँ पर एक सौ चौवालीस को जब छह से गुना करेंगे तो यहाँ पर हो जाएंगे आठ सौ चौंसठ, आठ सौ चौंसठ और सेंटीमीटर स्क्वायर में है तो लिख देंगे सेंटीमीटर स्क्वायर, यही क्या हो जाएगा इसका आंसर। तो इस तरह से आप लोग क्वेश्चन नंबर दो को भी समझ गए। अब हम देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तीन को। अब देखिए क्वेश्चन नंबर तीन में कह रहा है एक घनाभाकार पिंड की लंबाई पंद्रह सेंटीमीटर, चौड़ाई चौदह सेंटीमीटर एवं ऊंचाई तेरह सेंटीमीटर है, पिंड का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। यहाँ पर देखिए एक पिंड, यहाँ पर मान लेते हैं एक घनाभाकार वस्तु है जिनकी लंबाई, जिनकी लंबाई कितना दिया है पंद्रह सेंटीमीटर, पंद्रह सेंटीमीटर, चौड़ाई दिया है चौदह सेंटीमीटर, चौदह सेंटीमीटर, और इनकी ऊंचाई, ऊंचाई कितना दिया है तेरह सेंटीमीटर दिया है। तो यहाँ पर ये जो पिंड है, ये पिंड क्या है, ये घनाभाकार है। तो इन घनाभाकार पिंड का क्षेत्रफल यानी कि घनाभ का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल निकालना है आप लोगों को। तो इसको हम किस तरह से हल करेंगे, तो यहाँ पर हम लिखेंगे सबसे पहले लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई दिया हुआ है तो लिख देते हैं एल, ये एल दिया हुआ है, कितना दिया है पंद्रह सेंटीमीटर। इसके बाद घनाभ की चौड़ाई, घनाभ की चौड़ाई, चौड़ाई भी दिया हुआ है, चौड़ाई कितना दिया हुआ है बी, बी दिया है चौदह सेंटीमीटर। और इसके बाद लिखेंगे घनाभ की ऊंचाई, घनाभ की ऊंचाई, ऊंचाई भी दिया हुआ है, घनाभ की ऊंचाई कितना दिया है एच, एच दिया है तेरह सेंटीमीटर, तेरह सेंटीमीटर। तो कह रहा है घनाभ के संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल, पृष्ठ क्षेत्रफल लिखिए या फिर संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल लिखिए। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं घनाभ के संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल, क्षेत्रफल बराबर सूत्र क्या होता है, अभी हमने बताया था क्वेश्चन नंबर एक में, two into L B plus B H plus L H, या फिर लिख सकते हैं एच एल। तो यहाँ पर देखिए टू है तो लिख दीजिए टू सूत्र से। यहाँ पर देखिए एल लंबाई, लंबाई दिया है पंद्रह सेंटीमीटर तो लिख देंगे पंद्रह सेंटीमीटर, और बी जो है एल के गुना में है तो गुना का चिन्ह लगाइए, बी, बी यानी कि चौड़ाई, चौड़ाई दिया है चौदह सेंटीमीटर तो लिख देंगे चौदह सेंटीमीटर, और प्लस का चिन्ह लगाए तो प्लस का चिन्ह लगाएंगे। फिर से यहाँ पर बी, बी दिया है चौदह सेंटीमीटर, बी यानी कि चौड़ाई, चौड़ाई दिया है चौदह सेंटीमीटर। इसके बाद एच जो है बी के गुना में है तो एच की जगह पर कितना लिखेंगे, ऊंचाई दिया है तेरह सेंटीमीटर तो तेरह सेंटीमीटर, फिर से प्लस का चिन्ह, एल यानी कि लंबाई दिया है पंद्रह सेंटीमीटर तो लिख देंगे पंद्रह सेंटीमीटर, और इसके बाद यहाँ पर प्लस सॉरी गुना का चिन्ह, गुना का चिन्ह, ये एच गुना में है एल के, तो यहाँ पर देखिए एच यानी कि ऊंचाई दिया है तेरह सेंटीमीटर, ये सभी सेंटीमीटर में दिया है, सेंटीमीटर में लिखेंगे। तो यहाँ पर देखिए टू इंटू पंद्रह को हम गुना करेंगे चौदह से, पंद्रह को जब चौदह से गुना कीजिएगा तो यहाँ पर हो जाएंगे दो सौ दस। इसके बाद फिर प्लस का चिन्ह, चौदह को हम तेरह से गुना करेंगे, चौदह को तेरह से गुना कीजिएगा तो आ जाएंगे एक सौ बेरासी, और इसके बाद यहाँ पर प्लस का चिन्ह, पंद्रह को फिर तेरह से गुना करना है, पंद्रह को जब तेरह से गुना कीजिएगा तो यहाँ पर आ जाएंगे एक सौ पंचानवे। ये सभी सेंटीमीटर में, तो लिख दीजिए सेंटीमीटर में। अब हम इसमें यहाँ पर क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। अब देखिए इसमें यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर लिखेंगे टू इंटू में, यहाँ पर ये फिर या फिर लिख सकते हैं गुना का चिन्ह, या फिर कोष्ठ में लिख दीजिए, कोष्ठ में है तो, और इन सभी को जोड़ दीजिए, पाँच दो सात, सात में जीरो जोड़ेंगे तो सात, और इसके बाद देखिए नौ, नौ और आठ सत्रह, सत्रह और एक अठारह, अठारह का आठ हाथ में एक, तो एक एक दो, दो एक तीन, तीन दो पाँच, यानी कि पाँच सौ सतासी हो गया। और ये सभी सेंटीमीटर में, तो सेंटीमीटर में लगा दिए। अब देखिए यहाँ पर इसको क्या करना है, गुना करना है। तो देखिए इसको जब गुना करेंगे इतना से कितना हो जाएंगे, देखिए सात दूनी के चौदह के चार, हाथ में एक, फिर यहाँ पर देखिए आठ आठ दूनी के सोलह और एक, सत्रह के सात, हाथ में एक, और पाँच दूनी दस और एक ग्यारह। और सेंटीमीटर को जब सेंटीमीटर से गुना करते हैं तो क्या होता है, यहाँ पर क्षेत्रफल जब भी निकालते हैं तो याद रखिएगा सेंटीमीटर में है तो हम लिखाएंगे यहाँ पर सेंटीमीटर स्क्वायर या फिर बोल सकते हैं वर्ग सेंटीमीटर। यही हो जाएंगे इनके आंसर। ये हमारा इनका पृष्ठ क्षेत्रफल निकल गया घनाभ का। तो इस तरह से हमने क्वेश्चन नंबर तीन को भी देख लिया। अब देख लेते हैं हम क्वेश्चन नंबर चार। अब देखिए क्वेश्चन नंबर चार में कह रहा है ऐसे घनाकार पिंड की भुजा ज्ञात कीजिए जिसका पृष्ठ क्षेत्रफल चौबीस सौ वर्ग मीटर है। यहाँ पर क्या एक घनाकार पिंड है, यानी कि एक वस्तु है घनाकार, जिनकी यहाँ पर देखिए पृष्ठ क्षेत्रफल दिया है, जिनकी पृष्ठ क्षेत्रफल दिया है चौबीस सौ वर्ग मीटर, और इनकी भुजा, भुजा क्या करना आपको ज्ञात करना है। तो देखिए घन में एक भुजा अगर ज्ञात हो जाए, निकल जाए, तो इनकी सारी भुजाएं समान होती है घन में, तो इनकी सारी भुजाएं निकल जाएगी। तो यहाँ पर देखिए इनका पृष्ठ क्षेत्रफल दिया है घन का, तो यहाँ पर लिखेंगे घनाकार पिंड का पृष्ठ क्षेत्रफल। इनका क्षेत्रफल दिया हुआ है, कितना दिया है चौबीस सौ वर्ग मीटर, यानी कि मीटर स्क्वायर, मीटर स्क्वायर, वर्ग मीटर को ही हम मीटर स्क्वायर बोलते हैं। अब देखिए यहाँ पर घनाकार पिंड का क्षेत्रफल बराबर सूत्र क्या होता है, सूत्र होता है इनकी छह गुने भुजा स्क्वायर, छह गुने भुजा स्क्वायर, भुजा का स्क्वायर बराबर दिया हुआ है चौबीस सौ वर्ग मीटर या फिर बोल सकते हैं मीटर स्क्वायर। देखिए घनाकार पिंड का क्षेत्रफल होता है छह गुने भुजा स्क्वायर या फिर बोल सकते हैं घन का पृष्ठ क्षेत्रफल या फिर बोल सकते हैं घन का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल छह गुने भुजा स्क्वायर बराबर दिया हुआ है, इनका क्षेत्रफल दिया चौबीस सौ वर्ग मीटर या फिर बोल सकते हैं मीटर स्क्वायर। तब हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे या देखिए छह हमें भुजा निकालना है तो यहाँ पर छह को हम ऊपर लेके चले जाते हैं, तो यहाँ पर हो जाएंगे भुजा स्क्वायर, इसमें क्या, क्या बच जाएंगे भुजा स्क्वायर बच जाएंगे, भुजा का स्क्वायर ये बच जाएंगे बराबर, ये ऊपर ले जाएंगे तो ये देखिए गुना में है, भुजा के गुना में है तो ऊपर जाएंगे तो ये भाग में हो जाएंगे बराबर के उस साइड में, यहाँ पर ये भाग में हो गया और ये मीटर स्क्वायर में है तो मीटर स्क्वायर में दीजिए। यहाँ पर देखिए छः से काटेंगे तो छः चौके चौबीस, चार बार में चौबीस और ये दो शून्य है तो दो शून्य, यानी कि यहाँ पर कितना आ गया, यहाँ पर लिखेंगे भुजा स्क्वायर, भुजा स्क्वायर बराबर चार सौ मीटर स्क्वायर, चार सौ मीटर स्क्वायर। देखिए हमें भुजा निकालना है, यहाँ पर भुजा स्क्वायर निकला है तो देखिए हम इसमें से स्क्वायर जब हटाएंगे तो ऊपर रूट लग जाएगा। यहाँ पर जब हम स्क्वायर हटाएंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, रूट लग जाएगा। यहाँ पर चार सौ में हम रूट लगा देंगे, मीटर स्क्वायर है मीटर स्क्वायर, इसमें से रूट लग जाएगा इस तरह से। तो यहाँ पर देखिए अब हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे या भुजा बराबर क्या हो जाएंगे, भुजा बराबर हो जाएंगे। देखिए इसका जब वर्गमूल कीजिएगा, 400 का वर्गमूल होता है 20, इसे आप 20 गुने 20 लिख सकते हैं जब रूट में लिखिएगा तो, रूट में लिखिएगा तो 20 गुने 20, और दोनों को मीटर में लिख सकते हैं, मीटर और ये मीटर, मीटर को मीटर से गुना करेंगे तो मीटर स्क्वायर आ जाता है। तो यहाँ पर जब रूट से बाहर करेंगे तो एक 20 बच जाएगा इसमें, या फिर हम डायरेक्ट लिख सकते हैं 20, यहाँ पर 20 मीटर, यहाँ पर इतना ना लिख करके हम डायरेक्ट लिख सकते थे। इसका जब वर्गमूल निकालेगा तो 20 मीटर निकल जाएगा। यहाँ पर सॉरी वर्ग नहीं लगेगा, रूट नहीं लगेगा, रूट नहीं लगेगा, यहाँ पर हो जाएंगे 20 मीटर जब रूट से बाहर करेंगे इसको तो, तो यही हो जाएंगे इनकी आंसर। ये हमारा भुजा निकल गया, ये क्या निकला है, भुजा निकला है। तो इस तरह से इसका भुजा कितना निकलेगा, 20 मीटर। तो इस तरह से हमने क्वेश्चन नंबर 4 को भी देख लिया। अब देख लेते हैं हम क्वेश्चन नंबर 5 को। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 5 में कह रहा है एक घनाभाकार साबुन की लंबाई 6 सेंटीमीटर, चौड़ाई 5 सेंटीमीटर एवं संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल 148 वर्ग सेंटीमीटर है, तो उसकी ऊंचाई ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन समझिए क्या कह रहा है। क्वेश्चन में क्या कह रहा है, एक घनाभाकार साबुन है, यहाँ पर एक घनाभाकार हमने साबुन बना लिया, ये घनाभ के आकार का एक साबुन है जिनकी लंबाई, जिनकी लंबाई दिया है 6 सेंटीमीटर, 6 सेंटीमीटर, चौड़ाई दिया है 5 सेंटीमीटर। चौड़ाई कौन सा हो जाएगा, तो ये हो गया इनकी लंबाई और चौड़ाई यहाँ से लेकर यहाँ तक। देखिए इसको हम उदाहरण समझते हैं। यहाँ पर देखिए ये क्या है, घनाभ की तरह, ये हमारा एक घनाभाकार है। तो यहाँ पर देखिए इनकी लंबाई, ये हो गया इनकी लंबाई इस तरह से, यहाँ तक हो गया इनकी लंबाई और चौड़ाई, चौड़ाई क्या हो जाएंगे, तो यहाँ देखिए ये जो है यहाँ से लेकर यहाँ तक ये हमारा इनकी चौड़ाई इस तरह से, ये हमारा इनकी चौड़ाई है। और ऊंचाई ये जो सीधा इस तरह से ये हमारा इनकी ऊंचाई हो गया। ठीक इसी प्रकार इसमें यहाँ से लेकर यहाँ तक ये हमारा इनकी चौड़ाई हो जाएंगे। चौड़ाई दिया है 5 सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर। और ऊंचाई ये जो है ऊपर ये हो गया इनकी ऊंचाई, ऊंचाई दिया है कितना दिया ऊंचाई, ऊंचाई नहीं दिया है, ऊंचाई हमें निकालना है। इनका संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल दिया, संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल दिया है 148 वर्ग मीटर, या फिर बोल सकते हैं मीटर सेंटीमीटर स्क्वायर। तो उसकी ऊंचाई ज्ञात कीजिए, तो इनकी ऊंचाई ज्ञात करना है, ऊंचाई हमें नहीं पता, ये हमें निकालना है। तो देखिए हम जो जो दिया है उसको सबसे पहले लिख देंगे। तो यहाँ पर घनाभ की, यहाँ पर लिख सकते हैं घनाभाकार साबुन की लंबाई, या फिर लिख सकते हैं घनाभ की लंबाई। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं घनाभाकार साबुन की लंबाई, लंबाई यानी कि एल, एल बराबर दिया हुआ है कितना, 6 सेंटीमीटर, 6 सेंटीमीटर। और इसके बाद घनाभाकार साबुन की चौड़ाई, चौड़ाई भी दिया हुआ है, चौड़ाई यानी कि बी बराबर दिया हुआ है कितना दिया है, 5 सेंटीमीटर, 5 सेंटीमीटर। ऊंचाई नहीं दिया, इसको निकालना है ऊंचाई। इसका पृष्ठ क्षेत्रफल दिया, संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल दिया, ये जो घनाभाकार साबुन है इनका। तो यहाँ पर लिख देंगे घनाभाकार साबुन का क्षेत्रफल ये दिया हुआ है, कितना दिया है यहाँ पर देखिए 148 वर्ग सेंटीमीटर लिखिए, या फिर बोल सकते हैं सेंटीमीटर, इसी को सेंटीमीटर स्क्वायर। तो यहाँ पर देखिए घनाभ का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होता है, ये साबुन लगा इसी में तो ये हमारा घनाभ है, तो घनाभ का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होता है, इनका सूत्र होता है two into two into L B plus B H plus L H लिखिए या फिर एच एल लिखिए, बराबर बराबर में ये दिया हुआ है 148 यहाँ पर देखिए सेंटीमीटर स्क्वायर दिए दिया है, तो यहाँ पर देखिए टू है तो लिख देंगे यहाँ पर टू से ये सूत्र है, यहाँ पर घनाभ का संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल का सूत्र है ये, तो यहाँ पर टू है तो लिख देंगे टू एल बी, यहाँ पर एल क्या है लंबाई है और बी चौड़ाई है, तो लंबाई लंबाई दिया छः सेंटीमीटर, सेंटीमीटर लिख दीजिए छः गुने सेंटीमीटर को डायरेक्ट लिख देंगे, और बी बी यानी कि चौड़ाई, चौड़ाई दिया है पाँच सेंटीमीटर, पाँच सॉरी पाँच लिख दीजिए प्लस में, इसके बाद बी फिर से, तो बी क्या है चौड़ाई है, तो चौड़ाई यानी कि चौड़ाई की जगह पर लिख देंगे पाँच, और उसके बाद देखिए एच ऊंचाई, ऊंचाई हमें नहीं पता है तो गुना में वैसे ही लिख दीजिए ऊंचाई की जगह पर एच, प्लस में लंबाई, लंबाई दिया छः सेंटीमीटर, एल लंबाई है तो छः सेंटीमीटर, और इसके बाद देखिए गुने एच, गुने एच, एच की हम वैसे ही लिख देंगे, ऊंचाई हमें निकालना है, ऊंचाई नहीं पता है, और बराबर में, बराबर में हमें दिया हुआ है, बराबर में कितना दिया है एक सौ अड़तालीस सेंटीमीटर इसको। आगे हम क्या करेंगे इसमें ऊपर कर लेते हैं, आगे हम यहाँ पर लिखेंगे या टू इंटू, देखिए छः को हम पाँच से गुना करेंगे, छः को पाँच से गुना करेंगे छः पंचे के तीस, और प्लस का चिन्ह लगा यानी कि जोड़ का चिन्ह लगा, जोड़ का चिन्ह लगाइए, और पाँच को जब हम एच से गुना करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा पाँच एच, प्लस में छः को जब हम एच से गुना करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा छः एच, बराबर में यहाँ पर दिया है एक सौ अड़तालीस सेंटीमीटर स्क्वायर। अब देखिए यहाँ पर ये दो हम ऊपर लेके जा सकते हैं इसको, ये जो है गुना में है, इसके गुना में है तो ऊपर जाएगा तो ये भाग में हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा कितना, देखिए तीस प्लस में, प्लस में और पाँच और छः को जोड़ेंगे तो ग्यारह। क्यों हो गया यहाँ पर जोड़ दिए, क्योंकि अब देखिए ये दोनों एक ही जाति का है, ये भी एच और इसमें भी एच, तो पाँच और छः ग्यारह और एच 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 हो जाएंगे, यहाँ पर गुना करेंगे तब जाकर के एच स्क्वायर होगा, जोड़ेंगे तो छः पाँच ग्यारह एच होगा, और दो को हम ऊपर लेके चले आए हैं तो यहाँ पर हो जाएंगे, ये गुना में है ऊपर जाएगा तो ये भाग में एक सौ अड़तालीस बट्टे दो, और ये सेंटीमीटर स्क्वायर है। अब देखिए यहाँ पर दो से जब इसको हम काटेंगे तो सात दूनी के चौदह और ये चार, चार दूनी के आठ। अब देखिए यहाँ पर कितना हो जाएंगे तो फिर अठहत्तर चौहत्तर बच गया, तो यहाँ पर लिख देंगे तीस प्लस में ग्यारह, पीछे या का चिन्ह लगाते जाइए, यहाँ पर तीस प्लस में ग्यारह एच बराबर में चौहत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर। अब हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं इसमें, और अब देखिए यहाँ पर ये जो तीस है ये प्लस में ऊपर जाएगा तो ये माइनस में हो जाएगा, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं, यहाँ पर लिख सकते हैं ये ग्यारह एच है तो ग्यारह एच लिख दीजिए, और ये ऊपर जाएगा तो माइनस में है तो चौहत्तर, और ऊपर जाएंगे तो ये माइनस में हो जाएंगे कितना तीस, तीस। और इसके बाद हम क्या करेंगे इसमें यहाँ पर लिखेंगे ग्यारह एच बराबर चौहत्तर में से तीस को घटाएंगे तो कितना हो जाएंगे, यहाँ पर हो जाएंगे चौवालीस, यहाँ पर चौहत्तर में से जब तीस को घटाएंगे तो यहाँ पर हो जाएंगे चौवालीस। तो जब हम देखिए यहाँ पर हमें एच निकालना है, यहाँ पर एच हमें निकालना है, ऊंचाई निकालना है, तो हम देखिए इस ग्यारह को हम ऊपर लेके चले जाते हैं, ये एच के गुना में है तो ऊपर ले जाएंगे तो ये हमारा भाग में हो जाएगा, तो एच बराबर निकल जाएंगे चौवालीस और भाग में ग्यारह काटेंगे तो ग्यारह चौके चौवालीस, यानी कि एच बराबर कितना निकल गया चार निकल गया। और ये हमारा क्या चीज़ दिया हुआ था ऊंचाई, ऊंचाई जब भी निकालेंगे तो हम यहाँ पर लिखेंगे सेंटीमीटर, यहाँ पर क्या हो जाएगा सेंटीमीटर में हो जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पर इनकी ऊंचाई निकल गया, ये हमारा निकल गया ऊंचाई। तो इस तरह से हमने क्वेश्चन नंबर पाँच तक देख लिया इस वीडियो में। नेक्स्ट में हम लोग इनसे आगे देखेंगे, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।